Good morning students. Self practice 11A तक कंप्लीट हो गया सबका वर्क। आज का टॉपिक हमारा है measuring the length of a line segment. एक line segment की लेंथ को हम किस तरह से मेज़र करते हैं, उसके लिए हमें क्या चाहिए? रूलर चाहिए, ठीक है। रूलर को हम जिस, अब अगर हमारे पास एक लाइन दी हुई है ए बी, ये line segment दिया हुआ है ए बी, इसको हमें मेज़र करना है तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास रूलर है उसका जो ज़ीरो वाला पॉइंट है उसको हम रखते हैं ए पर, ठीक है, और फिर देखते हैं कि वो जो बी पॉइंट है वो कहाँ पर आता है। जैसे ए पॉइंट जो है वो मैंने ज़ीरो पे रखा है यहाँ पर, तो जो लाइन है हमारी वो शो करती है सिक्स सेंटीमीटर पे, ठीक है, दिख रहा है सिक्स सेंटीमीटर पे ये लाइन, हमारा जो line segment है वो है ज़ीरो से लेके सिक्स, यानी इसका measurement हुआ, सॉरी ज़ीरो से लेके एट तक। जो ये रूलर है इसके अकॉर्डिंग ज़ीरो से एट है, जो हम अपना रूलर यूज़ करेंगे उसमें ज़ीरो से लेके सिक्स तक है, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपको इसको मेज़र करना सिखाया है, वही मैं रूलर से आपको बता रही हूँ किस तरह से मेज़र करते हैं। जो फर्स्ट पॉइंट होता है उसको रखते हैं ज़ीरो पर और देखते हैं जो सेकंड एंड पॉइंट है वो कहाँ पर पहुँच रहा है। तो हमारे रूलर के हिसाब से ये सिक्स तक पहुँच रहा है, इसका मतलब इस लाइन का measurement है सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। To draw a line segment of given length. अब ड्रॉ कैसे करते हैं किसी लाइन को, उसके लिए अगर हमें बोला गया है सिक्स सेंटीमीटर लाइन हमें ड्रॉ करनी है तो हम पहले रूलर को ऐसे रखेंगे, ज़ीरो पर एक पॉइंट लगाएंगे, ठीक है, और सिक्स के ऊपर एक पॉइंट लगाएंगे, ठीक। अब इन दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन कर देंगे तो हमारा सिक्स सेंटीमीटर का line segment ड्रॉ हो जाएगा, ठीक है। इसी पर बेस्ड एक्सरसाइज देखिए 11B। सिर्फ इसमें दो ही चीज़ें ध्यान रखनी है, किस तरह से लाइन को हम मेज़र करते हैं और किस तरह से गिवन जो measurement है उसकी लाइन को ड्रॉ करते हैं। Now measure the given line segment using a ruler. अब ये जो line segments दिए हुए हैं इनको हमें मेज़र करना है कि ये कितने सेंटीमीटर के हैं, ठीक। तो फर्स्ट हम देखते हैं, फर्स्ट को हमने ज़ीरो पे रखा और ये है सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। सेकंड ज़ीरो से स्टार्ट किया तो हमारा एंड होता है फोर पर, तो ये है four centimetre. Then third one is zero से स्टार्ट करके जो डी पॉइंट है वो है नाइन सेंटीमीटर पर एंड पी क्यू ज़ीरो से स्टार्ट करके आएगा सिक्स सेंटीमीटर पर, ठीक है। तो आप लोग अपने रूलर से भी इन लाइंस को मेज़र करके देखेंगे, यही आंसर आएगा, ठीक। Now using a centimetre ruler draw the following line segments. इसके बाद क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन हमें करना है, जो हमें ये मेजरमेंट दिया हुआ है, इतनी लंबी हमें line segment ड्रॉ करनी है। <coughs> तो उसके लिए क्या करेंगे, अभी मैंने आपको बताया, जैसे फर्स्ट है फाइव सेंटीमीटर, तो हम रूलर रखेंगे, फर्स्ट पॉइंट जो है वो ज़ीरो पे हम फर्स्ट पॉइंट ड्रॉ करेंगे, ए पॉइंट, देन फाइव पे हम बी पॉइंट लगाएंगे और फिर उन दोनों को ज्वाइन कर देंगे, तो हमारी five centimetre line segment draw हो जाएगी। इसी तरह से पी क्यू सेवन सेंटीमीटर हम ड्रॉ करेंगे, फर्स्ट पॉइंट लगाएंगे, उसके बाद सेवन सेंटीमीटर पे सेकंड पॉइंट लगाएंगे और दोनों को ज्वाइन कर देंगे। इसी तरह six centimetre and eight centimetre का line segment ड्रॉ करेंगे। Then question number three, which of the following pair of line segment are equal, कि कौन से line segment के पेयर इक्वल हैं। तो या तो हम इनको मेज़र करके देख सकते हैं, ये देखिए ये है लगभग फाइव सेंटीमीटर का और ये भी है फाइव सेंटीमीटर का, तो ये दोनों इक्वल हैं। Okay, now next one four centimetre and four centimetre, ये भी इक्वल है। नाउ ये दोनों तो देखकर ही हमें पता चल रहा है कि ये इक्वल नहीं है, तो इसमें हम लिख देंगे not equal, और इन दोनों को भी देखने से ही मालूम चल रहा है, तो इसमें भी लिख देंगे not equal. ठीक है, तो ये क्वेश्चन बुक में ही करेंगे, इस क्वेश्चन को भी बुक में ही करेंगे। Now draw line segments on a paper that are equal to the following line segment, क्योंकि एक पेपर पे आपको इतनी, इसी measurement का line segment ड्रॉ करना है, तो इसके लिए पहले हमें इसे मेज़र करना होगा। तो फर्स्ट वाला है three centimetre, then B is four centimetre and C is again four centimetre. ठीक है, तो इसको, अ, हम एक इस तरह का क्वेश्चन ऑलरेडी यहाँ कर चुके हैं, तो इसको केवल आप रफ कॉपी में करेंगे, केवल ये मेज़र करना है और मेज़र करके जो हमें measurement मिल रहा है उसी measurement की एक line segment दूसरे पेपर पे ड्रॉ करनी है। ठीक है, तो ये प्रैक्टिस के लिए आपका होगा, इसको कॉपी में करने की ज़रूरत नहीं है, कॉपी में केवल क्वेश्चन नंबर टू ही करेंगे। ठीक है, नाउ इसके आगे हमारे आते हैं plane shapes. Look at the given shapes. ये सब plane shapes आप लोग L K G U K G से पढ़ते आ रहे हैं, बिल्कुल एकदम देख कर आप समझ जाएंगे ये rectangle, square, triangle and circle. As you can draw them on a sheet of paper or a plane surface, they are called plane shapes or plane figures. ये जो शेप्स हैं इनको हम हाथ में नहीं उठा सकते हैं, इनको केवल हम ड्रॉ कर सकते हैं, है ना। तो किसी भी प्लेन सरफेस या प्लेन पेपर पे हम इन्हें ड्रॉ कर सकते हैं, इसलिए इन्हें plane shapes या प्लेन फिगर्स कहा जाता है। ओके, अब इसकी क्या-क्या, अ, मेन पॉइंट्स हैं याद रखने के। First one is rectangle. The figure given on the right is a rectangle. It has four corners, vertices and four side. ये एक रेक्टेंगल है, इसके फोर कॉर्नर्स हैं, D, C, A and B. जहाँ पर भी दो लाइंस मिलती हैं वो क्या है, कॉर्नर, या उनको वर्टिसेस भी बोलते हैं। वर्टिसेस मीन्स वर्टेक्स होता है singular and vertices is plural. तो इसके फोर वर्टिसेस हैं, ठीक है। If you measure its side you will find that, अगर हम इसको मेजर करें तो हमें क्या मालूम चलेगा कि इसकी जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं, यानी डी ए और सी बी इक्वल है, ठीक है। Then अब अगर हम ये, इसका हमने नाम क्या दिया है रेक्टेंगल का, A B C D. In the rectangle A B C D, ठीक। अब इस रेक्टेंगल के बारे में बात हो रही है, इसके जो वर्टिसेस हैं वो कौन-कौन से हैं, A B C and D. Sides कौन-कौन सी हैं, A B, B C, C D, D A. And diagonals, diagonals माने जो अपोजिट कॉर्नर्स हैं उनको जब हम मिलाते हैं आपस में तो जो लाइन आती है बीच में वो होती है डायगोनल्स। जैसे हमने ए और सी को मिलाया तो ये डायगोनल बन गया ए सी, डी और बी को मिलाया तो डायगोनल बन गया डी बी, ठीक है। तो इस, उस, जो ये रेक्टेंगल है इसकी फोर ये वर्टिसेस हैं, ये फोर साइड्स हैं और ये दो डायगोनल्स हैं, ठीक है। देखो यहाँ नोट दिया हुआ है, the corner of a plane figure is called a vertex, the plural of vertex is vertices. Okay, the line segment joining the opposite vertices of the rectangle is called its diagonal. अभी जो मैंने आपको समझाया कि जब अपोजिट पॉइंट्स को हम, जो अपोजिट कॉर्नर्स को हम ज्वाइन करते हैं तो जो लाइन होती है, line segment होती है वो होती है डायगोनल, ठीक। Diagonals of a rectangle are of equal length, और जो, अ, रेक्टेंगल के डायगोनल्स होते हैं वो भी आपस में इक्वल होते हैं। जैसे ये दोनों साइड्स अपोजिट साइड्स इक्वल हैं, ये दोनों अपोजिट साइड्स इक्वल हैं, ऐसे ये दोनों डायगोनल भी इक्वल होते हैं, ठीक है।
Then second is square. A square is a closed figure, it has four sides and four vertices. Same rectangle की तरह ही इसमें भी फोर साइड्स होती है, फोर वर्टिसेस होते हैं एंड टू डायगोनल्स होते हैं, ठीक है। अंतर क्या होता है कि इसमें सारी साइड्स इक्वल होती हैं। रेक्टेंगल में केवल ऑपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं, ये इसके बराबर और ये इसके बराबर, बट स्क्वायर में चारों साइड्स इक्वल होती हैं, ठीक है। तो इसमें भी जो वर्टिसेस हैं P Q R and S, sides P Q Q R R S S P and diagonals P R S Q. A square also has two diagonals which are of equal length, ये भी बताया मैंने। Then triangle, the figure shown alongside is of a triangle, it has three vertices and three side. जो ट्रायंगल होता है उसमें थ्री साइड्स होती हैं और थ्री वर्टिसेस होते हैं, ठीक है। तो वर्टिसेस कौन कौन से हैं? X Y and Z, and sides कौन सी हैं? X Y, Y Z and Z X. The sides of a triangle may or may not be equal. अब जो ट्रायंगल होता है उसमें तीनों साइड्स इक्वल भी हो सकती हैं, तीनों साइड्स अलग अलग लेंथ की भी हो सकती हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि दो साइड्स इक्वल हों और एक एक साइड अलग लेंथ की हो, ठीक है। तो इसलिए ट्रायंगल में ऐसा कुछ नहीं है कि कौन सी साइड इक्वल होगी या अनइक्वल होगी, किसी भी तरह की साइड्स हो सकती हैं, लेकिन थ्री साइड्स होंगी, थ्री वर्टिसेस होंगे, ठीक। हाँ, circle, a circle is circle is a simple closed curve, it does not have any corner और साइड। जो सर्किल होता है वो केवल एक क्लोज्ड कर्व होता है, इसकी ना तो कोई साइड होती है ना इसमें कोई वर्टिसेस होते हैं, ठीक है। Now parts of a circle, circle के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं? A circle has a centre, circle का जो बिल्कुल बीच वाला पॉइंट है वो होता है centre. A line segment from the centre to the circle is called radius. और इस पॉइंट से लेके ये जो लाइन है सर्किल की, वहाँ तक जो line segment होता है उसको बोलते हैं radius. Point O is the centre, तो इस फिगर में जो पॉइंट ओ है वो सेंटर है और ओ ए जो line segment है वो क्या है? रेडियस, ठीक है। ना ड्राइंग अ सर्किल, इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज आप लोग यहीं तक बस पढ़ेंगे इसको अच्छे से, जो जो मैंने समझाया है आपको, ठीक है। और जो बीच बीच में डेफिनेशंस दी हुई हैं उनको लर्न भी करना है। और कॉपी में आज के लिए 11A और 11B आप, सॉरी 11B आपको कंप्लीट करनी है। उसमें क्वेश्चन वन, थ्री और फोर बुक में ही करेंगे, क्वेश्चन टू जो है उसको केवल कॉपी में करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग कल जो है ये ड्राइंग अ सर्किल और सेल्फ प्रैक्टिस 11C करेंगे, ठीक।